करीब 6 दसक तक देश में सिरफ 7 एम्स देश में सेवाई दे रहे थे साल 2014 के बाद इससे 2 गुने यानी 15 एम्स देश में या तो स्थापिद हो चुके हैं या फिर शुरू होने की प्रक्रिया में है साथियों बीते 5-6 सालों से हाईर एजुकेशन में जो प्रयास हो रहे हैं ये प्रयास स्रिम नए इंस्टिटूशन खोलने तक ही सिमित नहीं है इन संस्थाओं में गवर्नन्स में रिफर्म से लेकर जेंडर और सोशल पार्टिसिपेशन सुनिश्चित करने के लिए भी काम किया गया है ऐसे संस्थानों को जादा अटोनोमी दी जा रही हैं ताकि वो अपनी जरुरत के मुताबिक फैंसले ले सके पहले आएम एक्ट के बहुत उसके तहत देश भरके आएम्स को जादा अधिकार दिये गए मेडिकल एजुकेशन में भी ट्रांस्परंसी की बहुत कमी थी इसे दूर करने पर भी जोड दिया गया आज देश में मेडिकल एजुकेशन में पार दर्सिता लाने के लिए नेशनल मेडिकल कमिशन बनाया जा चुका है होमियोपथी और दूसरी भारतिय चिकत्सा पद्धेतियों की पढ़ाई में रिफार्म्स के लिए भी दो नए कानुन बनाये जा रहे हैं मेडिकल एजुकेशन में हो रहे है रिफार्म से देश के युवाओं को मेडिकल की पढ़ाई के लिए जादा सीटे मिलनी सुनिस्टित हो रही है